आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Instagram Ki Dusri Id Kaise Banaye. तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में Instagram ऐप को ओपन करिए। ओपन करने के बाद जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारा एक अकाउंट लॉगिन है पहले से, जिसे हम यूज़ कर रहे हैं। अब दूसरी आईडी बनाने के लिए नीचे यहाँ पर राइट साइड में अपने प्रोफाइल फ़ोटो के आइकन पे क्लिक करिए और क्लिक करके ऐसा पेज आएगा। अब ऊपर राइट साइड में तीन लाइन पे क्लिक करिए। तीन लाइन पे क्लिक करके सेटिंग्स पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे आइए, नीचे मिलेगा लॉग आउट, तो लॉग आउट पे क्लिक करिए। उसके बाद लॉग आउट करिए और अपने इस अकाउंट को लॉग आउट करने के बाद नीचे आएगा राइट साइड में साइन अप, तो साइन अप पे क्लिक करिए। साइन अप पे क्लिक करके आएगा साइन अप विद ईमेल और फ़ोन नंबर, तो इस पे क्लिक करिए। तो दूसरी आईडी बनाने के लिए अब आएगा फ़ोन नंबर या फिर ईमेल। तो अगर आप फ़ोन नंबर से आईडी बनाएंगे तो अपना फ़ोन नंबर डाल दीजिए। फ़ोन नंबर डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। अगर ईमेल से आईडी बनाएंगे तो ईमेल पे क्लिक करिए और ईमेल पे क्लिक करने के बाद जिस ईमेल आईडी से आईडी आपको बनानी है Instagram की, उस ईमेल आईडी को यहाँ पर डाल दीजिए। तो यहाँ पे इस ईमेल आईडी से हम Instagram अकाउंट बना रहे हैं। तो ईमेल या फिर फ़ोन नंबर डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके ईमेल पर या फिर आपके फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा, यानी कि सिक्स डिजिट का कंफर्मेशन कोड आएगा। तो जैसे कि जीमेल में हमारा ओटीपी आ चुका है four five two one seven eight, तो इसे हम डाल देंगे यहाँ पर। अगर आपने मोबाइल नंबर डाला है तो आपके मैसेजेस में आएगा ये ओटीपी। तो यहाँ पे ओटीपी डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। उसके बाद कुछ सेकंड्स का वेट करिए। फुल नेम पे क्लिक करिए और अपना पूरा नाम डाल दीजिए जिस नाम से आप अपना अकाउंट बनाएंगे।
तो जैसे कि हम डाल देंगे अपना पूरा नाम और पूरा नाम डालने के बाद नीचे पासवर्ड पे क्लिक करिए। पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद अब अपने Instagram अकाउंट का एक पासवर्ड बनाइए। पासवर्ड बनाने के बाद नीचे अगर कॉन्टैक्ट्स को सिंक करेंगे तो कंटिन्यू एंड सिंक कॉन्टैक्ट करिए। अगर सिंक नहीं करेंगे तो नीचे कंटिन्यू विदाउट सिंक कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करिए और उसके बाद अपना बर्थडे ऐड करिए। तो नीचे सबसे पहले डे सेलेक्ट करिए, डे सेलेक्ट करके मंथ सेलेक्ट करिए। तो यहाँ पे ऊपर नीचे करके सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट ईयर सेलेक्ट करिए। तो जैसे कि अब यहाँ से ईयर सेट कर लेंगे और अपना डीओबी सेट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा यूज़र नेम आपका इस तरीके का, तो ये ऑटोमेटिकली यूज़र नेम बना लेगा आपकी ईमेल आईडी से ही। अगर इसे चेंज करेंगे तो नीचे चेंज यूज़र नेम पे क्लिक करिए और अपना यूज़र नेम बनाइए। तो जैसे कि हम बनाएंगे इस तरीके का और उसके बाद नेक्स्ट करेंगे और अब ये रजिस्टर होने लगेगा। तो कुछ सेकंड्स का वेट करिए। अब स्किप पे क्लिक करिए, उसके बाद फिर से स्किप करिए। फ़ोटो लगाएंगे तो लगा सकते हैं, बट हम बाद में लगाएंगे तो स्किप करेंगे। और उसके बाद आपका अकाउंट बन जाएगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से Instagram Ki Dusri Id बना सकते हैं। और दोनों अकाउंट यूज़ करने के लिए ऊपर इस अकाउंट के यूज़र नेम पे क्लिक करिए। क्लिक करके नीचे ऐड अकाउंट पे क्लिक करिए। उसके बाद log in to existing account पे क्लिक करिए। अब जो अकाउंट यूज़ करना है उसे लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पे अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।